नमस्कार दोस्तों, welcome to civil engineering support. दोस्तों ये वीडियो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव और साथ ही साथ इम्पोर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि किस तरह से लोग बाथरूम बनवाते समय, जो कि घर का एक बहुत ही महत्वपूर्ण हिस्सा है दोस्तों, लोग गलती करते हैं। और एक दो लोग नहीं, 80 से पिचासी परसेंट तक ये गलती मैंने देखा है। और ख़ास तौर पे तब होती है जब हमें दोस्तों फर्स्ट फ्लोर या फिर सेकंड फ्लोर बनवाना होता है, तो छत के ऊपर जितना कंस्ट्रक्शन होता है उसी में ये बाथरूम के समय ये दिक्कत आती है और यहाँ से लोगों को दो चार होना पड़ता है। तो चलिए मैं आज आपको बताने वाला हूँ, आप बाथरूम में देखेंगे तो ये देखिए एक गड्ढा बनाया गया है, ठीक है। चौड़ाई की अगर बात कर लेते हैं तो लगभग लगभग इसकी चौड़ाई जो है वो तीन फीट की रखी गई है और लंबाई उतना ही रखा गया है जितना इस कमरे की लंबाई है। आप बीम को माइनस कर दें तो तो दोस्तों आप इस तरह से देख रहे हैं एक रेक्टेंगुलर शेप में, जो कि गड्ढा भी है, आप इसको क्यूबाइडकल बोल सकते हैं, ये क्यूबॉइड है, क्यूबॉइड के शेप में है और इसमें पानी भरा हुआ है। चलिए मैं आपको नज़दीक से दिखा दे रहा हूँ कि यहाँ पे पानी भरा हुआ है और डस्ट वगैरह गिर गया, इसलिए आपको शायद पता नहीं चल रहा होगा कि इसमें पानी भी है, लेकिन एक्चुअल में मैं आपको चलिए दिखाता हूँ कि इसमें पानी भरा हुआ है। तो दोस्तों ये क्या चीज़ है, ये देखिए, ये मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये पानी भरा हुआ है, ठीक है। तो ये क्या चीज़ है और ये किस काम आता है, गहराई की अगर बात कर लेते हैं दोस्तों तो एक्चुअल में इसकी गहराई जो है वो कम से कम आठ इंच होनी चाहिए। वैसे इसकी गहराई जो है वो दस इंच है, मैंने मेज़र करी थी। तो ये क्या है, इसको बोलते हैं down slab. और down slab अगर नहीं देते हैं दोस्तों तो आपको बाथरूम बनवाने में, जब फर्स्ट फ्लोर पे हमारा बाथरूम बनता है तो उसमें आपको दिक्कत आता है। लेकिन दोस्तों इस down slab की वजह से जितने भी पाइप फिटिंग्स है दोस्तों, प्लम्बिंग वर्क है, वो इस down slab में ही रहता है। और इससे फ़ायदा ये होता है कि हमें अपने जो बाथरूम है उसका फ्लोर लेवल ऊंचा नहीं करना पड़ता है, एक आपको अलग से ऊंचाई उसको नहीं देना पड़ता है। तो कुछ इस तरह से दोस्तों down slab बनवा के आप अपने बाथरूम को एक बढ़िया लुक दे सकते हैं। दोस्तों बहुत जगह देखा जाता है कि बन तो जाएगा, ठीक है, ये आठ फीट द सॉरी आठ इंच या फिर दस इंच हमने नीचे की है, यही आठ से दस इंच आपको जो है फर्श से ऊपर रहेगा, लेकिन आपका काम हो जाएगा। लेकिन वो देखने में उतना प्रीमियम और अच्छा नहीं लगता है, और एक ही फ्लोर लेवल रहे तो बहुत अच्छा लगता है। और यही कारण है कि हमें down slab देना पड़ता है। बाकी इसका कोई एक्स्ट्रा काम नहीं है। पाइप फिटिंग को छिपाने के लिए या फिर यूँ कहें कि फ्लोर लेवल को मेंटेन करने के लिए down slab दिया जाता है, और ये आपको फर्स्ट फ्लोर पे दिलवाना चाहिए ताकि आपके जो घर का लुक है वो बिल्कुल बरकरार रहे। अब आप नहीं जानते हैं कि down slab की रेनफोर्समेंट किस तरह से दी जाती है, कास्टिंग किस तरह से की जाती है, तो आप हमारे चैनल पे विजिट कर सकते हैं। दो चार दिन पहले ही मैंने down slab की एक बिल्कुल डिटेल वीडियो डाली हुई है, उसको भी आप चेकआउट कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं दोस्तों down slab से जुड़ी हुई जितनी भी जानकारी है हमारे चैनल पे है, आप वहां से भी विजिट करके जानकारी ले सकते हैं। धन्यवाद।